अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाने वाले हैं नारियल के बुरादा का हलवा। ये वीडियो शबरात स्पेशल है तो मैंने सोचा इसी पर एक वीडियो भी बना देते हैं। तो ये बुरादा का हलवा मैंने कैसे बनाया, चलिए आप लोगों को बताते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ आप सब लोग मुझे सपोर्ट करें, मेरी चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ मैंने ले लिए है लगभग 500 ग्राम जितना नारियल की बुरादा। ये रेडीमेड बाज़ार में मिलता है किराना दुकान में। देखिए ये लिया है, आप चाहे तो सूखा जो खोपड़ा आता है उसी को भी रगड़ के इसको बना सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा फाइन होता है। तो ये मैंने आधा किलो ले लिए है और ये चीनी जो है इसका आधा लिए है मैंने, ढाई सौ ग्राम चीनी लिए है। यहाँ पे ड्राई फ्रूट मैंने कुछ लिए, काजू, बादाम, किशमिश थोड़ा सा मैंने काट कर लिए है। ये देसी घी है, लगभग पचास ग्राम जितना होगा। थोड़ा सा इलायची पाउडर भी मैंने दरदरा कूट लिए है। एक गिलास हमने दूध ले लिए है। आप चाहे तो चीनी बुरादा की जितना ही ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसका आधा लिए, मुझे ज़्यादा मीठा नहीं बनाना है। ये है फ्रूट कलर, मैं दो कलर में बनाऊंगी, इसलिए आप इसको ऐसा प्लेन, इसका जो नेचुरल कलर है ये भी बना सकते हैं। तो अब चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले जिस प्लेट में हमें निकालना है हलवा को, उस पर मैं पहले से थोड़ा सा घी लगा देती हूँ ताकि हमें बाद में टाइम नहीं मिलेगा। तो इसको अच्छी तरह से घी मैंने ब्रश से लगा दिए हैं प्लेट में। अब इसको साइड कर देंगे। अब आगे बढ़ेंगे गैस की ओर। यहाँ मैंने एक कढ़ाई रख लिए हैं। कढ़ाई पे जो घी हमने अभी आपको दिखाया है वो डाल लिए। तो आधा घी मैंने डाला है, आधा भी बचा लिया है। तो इस घी में मैंने डाल दिए है चीनी। चीनी को थोड़ा सा इसमें चला लेने के बाद बिल्कुल थोड़ा सा पानी आपको डालना है, पचास ग्राम जितना जितना आपने घी डाला था उतना ही आपको पानी डालना है। यहाँ मैंने दूध भी डाल दिए हैं। अब चीनी पिघलने तक हम इसको चलाएंगे। तो देखिए चीनी जो है लगभग हमारा घुल गया है और इसमें अच्छा खासा उबाल भी आ रहा है। ये देखिए, तो इसमें बहुत अच्छा से उबाल आ गया है। हमें इसे हल्का सा चिपचिपा होने तक छोड़ेंगे, एक तार बने तब तक। तो पाँच मिनट तक मैंने इसे चलाया। अब यहाँ जो है देखिए मैं हाथ से ऐसे चेक कर रही हूँ तो इसमें एक छोटा सा तार बन रहा है। ये देखिए ऐसा ही ये चिपचिपा है। तो अब ये जो है हो गया। अब यहाँ जो है हम डाल देंगे अपना नारियल का बुरादा जो अभी हमने आपको दिखाया। इसे डाल के आंच हम धीमा कर देंगे, इसको चलाते रहेंगे, उलट पलट करके इसे हम बना लेंगे। तो इसे उलट पलट करते रहना है। देखिए इस तरह से धीरे धीरे। अगर आप आंच तेज़ रखेंगे तो ये नीचे से नीचे से जल जाएगा और आप ये खाने में स्वाद बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो आपको ध्यान रखना है, आंच तेज़ नहीं करना है। ये जो ड्राई फ्रूट है इसे आप डाल देते हैं। लगभग पाँच मिनट हमको ये यहाँ भी लग हो गया है, तो इसे चलाते रहेंगे। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डाल दिया मिल्क पाउडर, ये मेरे पास था, अगर आपके पास ना हो तो कोई बात नहीं, इसके बिना भी बन जाएगा। तो इन्हें चला लेंगे ये। तो अब जो है इसके ऊपर मैं जो इलायची पाउडर रखा था उसको डाल देते हैं। इसे भी डाल के थोड़ा सा चला लेंगे अच्छी तरह से।
तो इन्हें मिक्स कर लेंगे। अब ये लगभग हो भी गया है। इसका देखिए कढ़ाई में से ये छूट रहा है, ये हो गया है। तो अब हम इसको आधा आधा कर लेंगे क्योंकि मुझे इसको दो कलर में बनाना है। और अगर आप कलर कोई मिक्स नहीं कर रहे हैं तो इसी तरह से पूरा निकाल लें। मुझे थोड़ा सा कलर मिक्स करना है, दो कलर दो लेयर में मैं बनाने वाली हूँ, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा फूड कलर जो है आता है जर्दा का रंग, उसमें से थोड़ा सा इसमें मिक्स कर दे रही हूँ। ये देखिए थोड़ा सा बिल्कुल डाला है मैंने। अब इसको भी चला के दो तीन मिनट थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। तो ये भी हो गया है। अब जो पहले निकाल के रखा था, जो प्लेट मैंने घी लगा के रखा है, इसी में पहले वाला मैंने आधा निकाला था, इसको मैं इसमें अच्छी तरह से फैला दूँगी। चम्मच से बहुत गर्म है, हाथ जो है जल जाएगा। तो आप हाथ को भिगा भिगा के भी इसको इस तरह से थपथपा के बराबर कर लें और चम्मच से भी आप इसको बराबर कर लें, नहीं तो अगर आपको गर्म लगता हो तो। तो ये हो गया नीचे वाला लेयर। अब ये जो कलर मैंने मिलाया था इसको भी उसके ऊपर से डाल देंगे, चारों तरफ फैला के डालेंगे, नहीं तो एक जगह गिर जाएगा तो फिर गरम गरम हटाना पड़ेगा आपको। तो हाथ से मैं इसको धीरे धीरे करके फैला लूँगी पूरा। हाथ को भिगा लेना है, कोई दिक्कत नहीं है, हाथ भिगा भिगा के आप इसको थपथपा लें। ये देखिए तो हमने जो है इसको हाथ से अच्छी तरह से दोनों लेयर को बराबर कर दिए हैं। अब इसके ऊपर मैं एक एक किशमिश लगा दे रही हूँ। जितने भी पीस हम कटेंगे सारे पीस के ऊपर एक एक किशमिश आए, इस हिसाब से मैंने सारा पूरा में लगा दिए। थोड़ा सा हल्का टाइट होने के बाद 10 मिनट बाद अब हम इसमें कट लगा देंगे, नहीं तो बाद में फिर कटिंग करने में दिक्कत हो जाएगा। अब ये हम इसको कट लगा देंगे। हल्का ठंडा होने के बाद मैंने इसको छुरी से कट लगा दिए। ये देखिए मैंने इसको बर्फ़ी स्टाइल में कट किए हैं, आप चारकोना जैसे इच्छा आप काट सकते हैं। तो हमने इसमें कट लगा दिए है। अब इसको हम आधा घंटा छोड़ सकते हैं, आधा घंटा, एक घंटा, डेढ़ घंटा। आप कोई काम करते भी होंगे कोई बात नहीं, आप कभी भी आके इसको निकाल सकते हैं। एक बार कट लगने के बाद आपको फिर ज़्यादा कोई कितना भी टाइम हो कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं आधा घंटा बाद आ गई। आधा घंटा बाद हम फिर जहाँ कट लगाए वहाँ पे एक एक बार छुरी को खींच लेंगे और इसकी पीस जो है हम एक एक करके निकाल लेंगे। तो ये देखिए ये निकल गया छुरी के साथ में ही, मैंने आपको दिखा दिया। आप मैं इस पलटा ले रही हूँ, एक पलटा की मदद से आपको सारा पीस को इस तरह से जो है निकल जाता है। छुरी से एक एक पीस निकालने में बहुत टाइम लगता है, तो मैंने ये सोचा ऐसे पलटा से ही मैं इस तरह से निकाल लेती हूँ। ये देखिए बहुत सुंदर तरीके से देखिए आप, ये निकल गया है। इसके पीस लेयर सब ठीक है, अच्छा है, टाइट हो गया है ये, अब कोई दिक्कत नहीं है। तो बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट ये बनता है। मैंने सारे पीस इसी तरह से निकाल के रख दिए हैं। इसका जो है छाट जो है ज़्यादा बचता भी नहीं है, आप उसको फिर एक जगह करके बना लें। तो कैसा लगा आप लोगों को मेरी ये वीडियो? शबरात स्पेशल मैंने बनाया, बहुत सालों से बना रही हूँ, बहुत दिनों से वीडियो भी बना रही हूँ। आप लोग मुझे ज़रा सा भी सपोर्ट नहीं करते हैं। वीडियो के लास्ट तक अगर आप मुझे देख रहे हैं तो मैंने सोचा इसलिए आपको बता रही हूँ। प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आगे आप लोग किस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बताएं, मैं कोशिश करूँगी उसी पे वीडियो बनाने के लिए। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अपना बहुत सारा ख्याल रखें।